ॐ गोपालबालं भुवनेकपालं संसारमाया मतिमोहजालं यशो विशालं शिशुपालकालं बालं मुकुन्दं मनसा स्मरामि, बालं मुकुन्दं मनसा स्मरामि। परम सम्माननीय आत्मीय वैष्णवजनों, आज हम amritvani tv के माध्यम से पुनः आज आपसे जुड़ने का सौभाग्य प्राप्त हो रहा है। आज जब कोरोना काल की विपरीत परिस्थितियाँ चल रही हैं और कोविड नाइन्टीन के सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए हम अपने अपने कर्तव्य पथ पर गमन कर रहे हैं, चल रहे हैं, इन बहुत एकाकी क्षणों में आज हम चर्चा करने जा रहे हैं प्रारब्ध के फल की। प्रारब्ध का फल क्या होता है? वर्तमान में हमें जो प्राप्त हुआ है, क्या वह हमारे किए गए कर्मों का फल है या हमारे प्रारब्ध का फल है, पूर्व जन्म के संचित कर्मों का प्रभाव, जिसको हमारा सनातन धर्म बहुत गहराई से अंतर्मन से स्वीकार करता है, बहुत गहन दृष्टि के साथ स्वीकार करता है कि आज हमारे पास जो है वो प्रारब्ध का फल है। ये बात भी सिद्ध है कि व्यक्ति को कुछ प्राप्त करने के लिए सतत उद्योग की आवश्यकता होती है, सतत कर्म की आवश्यकता होती है। उद्यमेन ही सिद्ध्यन्ति कार्याणि कार्याणि मनोरथे है, न ही सुप्तस्य सिंहस्य मुखे प्रविशन्ति मृगाः। व्यक्ति को कर्म करने से फल की प्राप्ति होती है। आज तक नहीं सुना गया कि सोते हुए सिंह के मुख में कभी हिरण, शिकार रूपी हिरण उसके मुख में गया हो। इसका अर्थ ये हुआ कि सिंह को भी यदि अपने आहार की आवश्यकता है तो उसे सतत कर्म करना पड़ेगा, उसे शिकार करने के लिए जाना पड़ेगा। ठीक उसी प्रकार मानव को भी, मनुष्य को भी अपने कर्तव्य पथ पर चलने के लिए, अपने लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए निरंतर उद्योग करना पड़ेगा, निरंतर प्रयास करना पड़ेगा। अब ये कर्म की प्रधानता और प्रारब्ध के बीच की जो कड़ी है, एक तो एक श्रुतियाँ ये कह रही हैं कि अब मनुष्य का अधिकार कर्म करने में है, वो कर्म करेगा तो फल पाएगा। और एक श्रुति ये भी कहती है कि जो वर्तमान में उसके पास प्राप्त है वो प्रारब्ध का ही फल है। इस संदर्भ में एक बहुत सुंदर दृष्टांत कथा मैंने सुनी है संतों के मुख से, पूज्यपाद सदगुरुदेव के मुख से मैं सुना करता था।
उसमें कहीं ना कहीं मालवा मालवी भाषा का भी टोन आता है। एक एक पुत्रवधू, एक कुलवधू, वह अपने पीहर से ससुराल जाने को उद्यत थी, तैयार थी, जा रही थी। आवागमन का कोई साधन उसके पास उपलब्ध नहीं था। वो सोच ही रही थी कि मुझे अपने ससुराल के लिए निकलना है और उसी क्षण उसने देखा कि राजा की सवारी निकल रही है। राजा जो है वह हाथी पर बैठा हुआ है, उसकी पैदल सेना, उसके सेनापति, उसके घुड़सवार सैनिक चले जा रहे हैं, बहुत बड़ा लाव लश्कर जा रहा है। तो उसने लाव लश्कर में चल रहे पीछे एक नागरिक से पूछा कि बंधुवर तुम कहाँ जा रहे हो? तो उसने अपने जिस मार्ग की ओर प्रशस्त हो रहे थे उस मार्ग का नाम लिया कि मुझे फलाने शहर हमें जाना है। उसे लगा कि हम मेरा ससुराल भी उसी उसी मार्ग में है, तो क्यों ना मैं जब अकेले जाऊं, जितना घोर जंगल होगा, लुटेरे होंगे, चोरी डकैती करने वाले होंगे, इससे अच्छा है कि इस लाव लश्कर के साथ ही मैं चली जाऊं तो मेरा ससुराल भी आ जाएगा और मैं सकुशल पहुंच जाऊंगी। तो वह भी उस लाव लश्कर के साथ पीछे पीछे चलने लगी। आपको आश्चर्य होगा कि जब लाव लश्कर चल रहा था तो अकस्मात राजा ने हाथी रुकवा लिया। महावत को कहा कि भैया हाथी रोक दो, मैं बहुत थक गया हूँ। तो हाथी रोक दिया गया। सेनापति आया, कहा कि महाराज क्या हुआ? कहा कि मैं हाथी पर बैठा बैठा बड़ा थक गया हूँ और अब मैं घोड़े पर बैठना चाहता हूँ। ठीक है महाराज, आपके लिए भी घोड़े का प्रबंध कर दिया जाएगा। और तुरंत एक घोड़ा तैयार हो गया। राजा हाथी से उतरा और घोड़े पर बैठ गया। अब वो घोड़े पर बैठते बैठते चलने लगा। लाव लश्कर कुछ आगे ही बढ़ा था। राजा ने घोड़ा भी रुकवा दिया। सेनापति से कहा कि हम घोड़े पर बैठे बैठे बहुत थक गए हैं, अब हम कुछ दूर पैदल चलना चाहते हैं। ठीक है महाराज। राजा घोड़े से उतरा। राजा के सम्मान में लाल कालीन बिछा दिया गया। राजा जो है उस कालीन पर चलने लगा। कुछ आप यकीन मानिए वह कुछ दूर ही चला था कि वह पुनः थक गया। कहा कि मैं बहुत थक गया हूँ, मेरे पैर दबाओ। तो जो उसके सेवक थे बड़े अलग अलग प्रकार के नवरत्न इत्यादि तेल लेकर के आ गए और उसकी मालिश करने लगे। तो राजा बड़ा प्रसन्न हो गया, उसको शांति का अनुभव होने लगा। इतने में ये जो पुत्रवधू जो पीछे लाव लश्कर में चल रही थी उसका ससुराल आ गया। राजा तो स्वस्थ हो गया, फिर पालकी में बैठ गया और वो लाव लश्कर आगे की ओर प्रस्थान कर गया। अब ये पूरा घटनाक्रम इस कुलवधू ने देखा, इस पुत्रवधू ने देखा, तो उससे बड़ा आश्चर्य हुआ कि राजा हाथी पर था, घोड़े पर बैठा, घोड़े से कुछ दूर ही चला और थक गया। तो उसने जैसे ही अपने ससुराल में प्रवेश किया तो ससुराल के बाहर ही एक पनघट पर बहुत सारी सखियाँ जल भर रही थी। तो उसमें से उसकी एक बहुत अच्छी सहेली थी, उससे जाकर उससे मिलना हुआ, एक दूसरे से कुशल क्षेम पूछी और उसने रास्ते की जो घटना हुई उसके बारे में पूरा विश्लेषण कर दिया। उसने कहा कि मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ। क्या आश्चर्य हुआ? दूसरी सखी पूछ रही। तब उसने बड़े सुंदर वाक्यों में जो कहा, मालवी भाषा के शब्द हैं, हाथी चढ़ घोड़ा चढ़िया। ध्यान से सुनिएगा मेरे श्रोताओं, बहुत सुंदर उक्ति मन दिल को छूने वाली है, मर्म को छूने वाली है। हाथी चढ़ घोड़ा चढ़िया, फिर चालिया सुख पाँव। हाथी चढ़ घोड़ा चढ़िया, फिर चालिया सुख पाँव। कब का था क्या ए सखी, जो अबे दबावे पाँव। जय सीताराम सीताराम, जय सियावर राम। हाथी पे बैठे, हाथी से घोड़े पर बैठे, फिर कुछ दूर पैदल चले, फिर थक गए, उनके सेवक पैर दबाने लगे। तो थके कब? मुझे बड़े आश्चर्य हुआ। पैदल तो चले नहीं, कुछ ही दूर ही चले थे और कहने लगे कि बहुत थक गए। तो थके कब? तो उसकी जो सखी थी वो बड़ी विवेकाधिष्ठित बुद्धि वाली थी, बड़ी विदुषी थी। तो उसने कहा कि अरे बाप, तू तो बावरी है, तू समझ नहीं पाई, वो अब के थके हुए नहीं है, तो कब के थके हैं? जब अभी नहीं थके तो थके कब? तो उसने कहा कि उसने भी उसी भाषा में उत्तर दिया कि घना जो तपये तापिया, घना जो तपये तापिया, घना जो चालिया पाँव, घना जो तपये तापिया, घना जो चालिया पाँव, तब का था क्या ए सखी जो अबे दबावे पाँव। जय सीताराम सीताराम, जय सियावर राम। इन्होंने पूर्व जन्म में केदार, बद्री, गंगोत्री, जमुनोत्री चारों धामों की पैदल यात्राएं करी है। इतनी पैदल यात्राएं करी, पूरे भारतवर्ष के तीर्थों को इन्होंने पैदल यात्राओं से नाप लिया। तो ये पूर्व जन्म के थके हुए थे, इस जन्म में राजा बने और वो जो पूर्व जन्म की थकान है वह अब उतार रहे हैं। तो आज हमको ये जो ऐश्वर्य मिला है, आज जो हम सुख संपत्ति संपदा का भोग भोग रहे हैं, आप ये यकीन मानकर चलिए कि यह आपके प्रारब्ध का फल है। और आज प्रारब्ध का फल इतना मीठा है, आने वाले जीवन में भी फल मीठा हो, इसलिए कर्म करते रहिए और अपने कर्तव्य पथ पर चलते रहिए। सादगीपूर्ण जीवन को अपनाइए, शाकाहार जीवन को अपनाइए, स्वस्थ मानसिकता का परिचय दीजिए। इसी के साथ amritvani tv के सभी श्रोताओं को पुनः बहुत बहुत शुभकामनाएं। वर्षा काल आने वाला है, जो उपवास का, तप का, संयम का पर्व है। मुझे आशा है कि हमारे अमृतवाणी के सभी श्रोतागण चौमासा को बहुत संयम के साथ व्यतीत करेंगे, साधना के साथ व्यतीत करेंगे और साधना के इस काल को अच्छे से व्यतीत हो। हमारी amritvani tv आपके लिए सहायक बनकर सदैव खड़ी रहेगी, उपस्थित रहेगी। बहुत बहुत धन्यवाद। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे।